दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में आपसे whatsapp का notification जो है वो गलती से बंद हो गया है और अब आपको whatsapp पर कोई भी मैसेज वगैरह आता है तो आपको notification नहीं मिलता है, तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप उसको कैसे चालू करेंगे, कैसे उसको सही करेंगे ताकि whatsapp की notification आपको आने लगे। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या करना है, आप whatsapp ओपन कर लीजिए अपने फ़ोन में और whatsapp ओपन करने के बाद आपको थ्री डॉट्स पे ऊपर क्लिक करना है। थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है और सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा नोटिफिकेशंस का, आपको इस पे क्लिक करना है। और इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे थ्री डॉट्स पे ऊपर क्लिक करके यहाँ पर रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग्स पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको रीसेट कर देना है। और उसके बाद आप क्या करिए, यहाँ से आप होम कर लीजिए और चले जाइए अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद आप नीचे की ओर स्क्रॉल करिए। नीचे की ओर स्क्रॉल करने पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर का। हो सकता है आपके में केवल नोटिफिकेशंस का ऑप्शन आए तो आपको उस पर क्लिक कर लेना है। जब आप यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे तो आपको ऐप नोटिफिकेशंस का एक ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। ऐप नोटिफिकेशंस पे क्लिक करते ही आपको ऐप्स की लिस्ट दिख जाएगी। यहाँ पे आपको whatsapp ढूंढ लेना है कहाँ पर है। ये रहा whatsapp, आप देख सकते हैं, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको एक शो नोटिफिकेशंस का ऑप्शन दिखेगा, आपको इसको क्लिक करके ऑन कर देना है। और इसको ऑन करने के साथ ही आपके में अगर अलाउ फ्लोटिंग नोटिफिकेशंस ये बंद है तो आपको इसको भी ऑन कर देना है। इससे क्या होगा, कोई भी मैसेज आएगा तो आपके स्क्रीन पे दिखा देता है ना, तो अगर ये बंद होगा तो नहीं दिखाएगा। और उसके नीचे आपको ये सब ऑप्शंस दिख जाएंगे, allow playing sound, allow vibration. अगर आपको साउंड चाहिए तो आप साउंड भी ऑन ही रखिएगा, अगर नहीं चाहिए तो आप बंद कर सकते हैं। और अगर आपके में वाइब्रेशन भी बंद है और आपको चाहिए वाइब्रेशन कि आपका notification आए तो फ़ोन वाइब्रेट करे, तो आप इसको भी ऑन कर दीजिएगा। और उसके बाद आपको whatsapp का notification आने लगेगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस, ऐसे ही और भी वीडियोज़ देखने के लिए।